नमस्कार। सबसे पहले आपको नीति आयोग का रिपोर्ट है 2021 का कि बिहार अभी भी Poorest स्टेट है और वहाँ से जहाँ पे आधी से ज़्यादा जनता अभी भी गरीबी रेखा के नीचे है, तो इसका क्या फैक्टर है और क्यों है अभी तक ऐसा? काफी सालों से बिहार गवर्नमेंट चाह रही है कि उनको स्पेशल स्टेटस मिले, तो ये कैसे चेंज करेगा इस चीज को बेहतर करने के लिए?
देखिए, जहाँ तक पहले सवाल का संबंध है, बिहार देश का आज भी अगर कुछ एक दो अपवाद को छोड़ दे तो सबसे गरीब या पिछड़ा राज्य है, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है। आप नीति आयोग का डेटा देखें या किसी और डेटा सोर्स को यूज करें। And this is despite what would what many would say कि Nitish Kumar के 10-15 साल के कार्यकाल में कुछ बेहतर काम हुआ है। ये इस बात को सिरे से इनकार नहीं किया जा सकता कि पिछले 15 साल में नीतीश जी के मुख्यमंत्री रहन रहन के दौरान आ, कोई भी काम नहीं हुआ है, ऐसा नहीं कह सकते हैं। लेकिन बिहार का जो रिलेटिव अंडर परफॉर्मेंस है, अगर उसको आप समझना चाहते हैं तो you have to dig little deeper. Bihar की जो आज परिस्थिति है उसके लिए वहाँ का राजनीतिक वहाँ जो राजनीतिक अस्थिरता शुरू हुई नाइनटीन सिक्सटीज से, अगर आप देखेंगे 67 से 1985 तक करीब करीब 30 से 35 गवर्नमेंट बिहार सरकार में बहुत छोटे छोटे कार्य अवधि के लिए उन, उनको जिम्मेवारी मिली, जिसकी वजह से कि वो पूरा दौर Bihar relative to other states पिछड़ता चला गया। 1990-91 से जब भारत में लिबरलाइजेशन शुरू हुआ, उस दौर में कई राज्य हैं जहां पर सरकारें थोड़ी बहुत रिलेटिव बेसिस पे प्रोग्रेसिव थी, उन्होंने उसका फायदा उठाया। अनफॉर्चुनेटली उस समय बिहार में लालू जी की सरकार थी, जिनका एजेंडा चाहे जो कुछ भी हो उस पर एक अलग विवाद या बहस हो सकता है, लेकिन आर्थिक विकास उनका एकदम कोर में नहीं था, उनके गवर्नेंस के कोर में नहीं था। जो उनके क्रिटिक हैं उसको थोड़ा और हार्श वर्ड भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वो जो 10 साल रहा, 90 से 10-12 साल का जो लालू जी का काल रहा, जिसमें कि भारत एज ए कंट्री और कई राज्य उस आर्थिक उदारीकरण का जिन्होंने फायदा उठाया और उन्होंने अपनी स्थिति बेहतर की, उस दौर में हम लोग बिल्कुल ही पिछड़ते चले गए। तो उसके बाद जब नीतीश जी आए हैं तब तक बिहार, वो मैंने जो आपको बताया पीछे जो राजनीतिक अस्थिरता रही 35 साल की और फिर 10-15 साल का मिस गवर्नेंस आप कह लीजिए लालू जी का, ये कुल मिलाकर बिहार को इतने रसातल में लेके चला गया कि वहां से जर्नी रिबाउंड तो उन्होंने शुरू किया है, लेकिन उनकी गवर्नमेंट में भी हम लोगों ने ट्रांसफॉर्मेशनल नहीं इंक्रीमेंटल ग्रोथ देखा है।
खासकर उनका जो पहला काल था पाँच साल का, उस, उसमें उन्होंने बहुत अच्छा काम करके दिखाया, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है। राजनीतिक तौर पे एक स्थिर सरकार थी और जो लोग भी सरकार में थे शायद उनके मन में कुछ करके दिखाने का या बिहार को बेहतर बनाने का जज्बा हम जज्बा हम सबने फील भी किया है, जो लोग बिहार को क्लोजली फॉलो करते हैं। तो पहला पांच साल जो नीतीश जी का रहा वो बहुत अच्छा रहा, even though it was coming on a very lower base. Second कार्यकाल में क्या हुआ कि जब राजनीतिक तौर पे बड़ी जीत फिर से मिली एनडीए की सरकार को, तब की एनडीए की सरकार को नीतीश जी को करीब 118 एम, एम, एमएलए मिले और 90-91 भारतीय जनता पार्टी को मिले। तब उनमें आपस में ये प्रतिस्पर्धा कहीं शुरू हो गई कि हम अकेले क्यों नहीं। एक दो साल के अंदर उनकी जो राजनीतिक आपस में खींचातानी थी उसका परिणाम ये हुआ कि आपने देखा एनडीए की सरकार वहां खत्म हो गई। फिर नीतीश जी ने अपने बल पे उसको सरकार चलाई। फोकस जो था वो डेवलपमेंट को छोड़कर राजनीतिक सर्वाइवल और अप वन अपमैनशिप हो गई। इसकी वजह से आप देखेंगे नीतीश का जो पंद्रह साल का कार्यकाल है उसको आप सात साल जब वो पहले थे और सात साल बाद वो बिल्कुल अलग अलग उसमें आपको ग्रोथ और तरह डेवलपमेंट के आयाम दिखेंगे। तो मुझे लग रहा है कि अभी जो अब की जो सरकार है तो लेमडक सरकार है, क्योंकि नीतीश जी देखिए राजनीति में पावर तो इस उसी से आता है जिसको जनता का समर्थन है। जब आप जूनियर पार्टनर होते हुए सरकार के मुखिया हैं तो आपकी अपनी कोई जिसको कहते हैं जो ऑरा चाहिए जो बिहार को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, वो तो है नहीं। ये सर्वाइवल की बात है। इसके इसके लिए अगर आप देखेंगे कुल मिला जुला कर बिहार दूसरे राज्यों के मुकाबले हम लोग बहुत पीछे हो गए हैं। जहां तक आपने बात कही स्पेशल स्टेटस वाला जो बात है, ये अगर मिल जाए तो अच्छा है, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि अभी मिलने वाला है, क्योंकि यूपीए टू के दौरान ही उन्होंने एक तरह का एक तरह से एक निर्णय सेंट्रल गवर्नमेंट ने ले लिया है कि हम किसी भी राज्य को स्पेशल स्टेटस का दर्जा नहीं देंगे। जैसे आंध्र प्रदेश की बात को अगर आप उठाकर देखेंगे, वहां पर जब राज्य को दो भाग में किया गया तो पार्लियामेंट में उस पैकेज का हिस्सा था कि आंध्र को स्पेशल स्टेटस दिया जाएगा, लेकिन उसको उन्होंने नहीं दिया। हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट का उस पर तर्क यह है कि नाम के लिए स्पेशल स्टेटस नहीं दिया है, लेकिन और दूसरी तरह की कई सहायता जो है जैसे बैकवर्ड डेवलपमेंट ग्रांट वगैरह मिलता रहता है। लेकिन इन सब चीजों को समझने के लिए आपको ये देखना होगा जब तक बिहार की राजनीतिक जो लोग बिहार को लीड कर रहे हैं वो राजनीतिक शक्ति जब तक मजबूत नहीं होगी तब तक बिहार में आप ट्रांसफॉर्मेशनल ग्रोथ नहीं देखेंगे। मैंने इस बात को दूसरे शब्दों में भी कहा कि पिछलग्गू सरकार अगर आप बिहार में रखेंगे तो उसकी प्रायोरिटी बिहार मतलब उसका अधिक से अधिक वो सर्वाइव कर सकते हैं। अब गुजरात के प्रधानमंत्री हैं तो ऑब्वियसली गुजरात का गुजरात को उसका फायदा होगा। अगर बिहार की राजनीतिक शक्ति इतनी मजबूत होती कि उसके बद, उनके बगैर या उनके से के बगैर सेंट्रल गवर्नमेंट न चल रही होती तो उसका फायदा बिहार को मिलता। राजनीतिक में राजनीति में लोकतंत्र में राजनीतिक शक्ति अगर आपकी नहीं है तो आप बहुत आमूल चूल परिवर्तन की आशा रखना बेमानी है। प्रयास जो लोग वहाँ सरकार में है निश्चित तौर पे कर रहे होंगे, मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि कोई काम नहीं कर रहा है, लेकिन चूंकि हम लोग रिलेटिव टू अदर स्टेट्स काफी पीछे हैं, हम लोग के यहाँ सात आठ नौ परसेंट की जो तरक्की हो रही है, तो हमारे यहाँ तो तरक्की ग्रॉस टर्म में कुछ दिख सकती है, लेकिन दूसरे राज्य सो तो रहे नहीं है। समझिए अगर आप आठ परसेंट की रफ्तार से बढ़ रहे हैं तो दूसरे लोग छह या आठ या नौ की रफ्तार से बढ़ रहे होंगे। तो इसी वजह से अगर आप बिहार की रिलेटिव रैंकिंग देखेंगे तो डेवलपमेंट के करीब करीब पचास की पैरामीटर्स पे बिहार की रैंकिंग आज भी अट्ठाईस, उनतीस, पच्चीस से तीस के बीच में ही रहेगी, उसके ऊपर नहीं आएगी। This is compare to say when Bihar used to be in top five और top ten in first ten years post independence. तो ओवरऑल अगर मैं इसको समअप करूं तो राजनीतिक अस्थिरता का लंबा दौर, लालू जी का पंद्रह साल का बिल्कुल मिस गवर्नेंस और followed by a brief period of strong government under NDA, but again a government that is not strong enough to bargain enough uh, uh, or get a good deal for Bihar from the central government.
एक चीज और समझना था कि आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या सोल्यूशन होना चाहिए, क्योंकि अभी जो दिखता है और आने वाले सालों में जो दिखता है, हमारे पास ऑप्शंस कम है पॉलिटिकल फॉर्मेशंस का, गिनी चुनी पार्टियां हैं, लेकिन आपके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होना चाहिए, जनता को क्या करना चाहिए कि इस ट्रेंड को तोड़ा जा सके और एक सही सरकार को चुने?
मैं इसी को एक्सटेंड करते हुए इसी सवाल को कि बिना पॉलिटिकल विल के तो बड़ा मूलचूल बदलाव हो नहीं सकता। इंडिविजुअल लेवल पे हम लोग छोटे छोटे कर सकते हैं इंक्रीमेंट्स में, पर ये हम लोग देख रहे हैं कि Bihar has been in the state of inertia for for very long. इसको ब्रेक करने का अभी फिलहाल अगर किसी से भी बात किया जाए तो दिखता नहीं है। आप कुछ दिन, कुछ साल के लिए ही, दो साल के लिए ही आप रहे बिहार में, आप रूलिंग पार्टी से जुड़े हुए थे, तो आपने आप सात निश्चय भी दो हज़ार पंद्रह में उनको सजेस्ट किया, तो क्या लगता है कि वो सब चीजें टुवर्ड्स ये वाज इन दैट डायरेक्शन कि हम लोग जैसे नीतीश जी बार बार बोलते हैं कि बिना स्पेशल स्टेटस के हम लोग तीस चालीस साल तक ऐसे ही रहेंगे, बहुत ज्यादा मूलभूत बदलाव नहीं होगा, तो क्या हम लोग मतलब इसका कोई तोड़ नहीं दिखता?
नहीं, देखिए, स्पेशल स्टेटस को राजनीतिक जरूरत और परिस्थिति के हिसाब से कभी नीतीश जी और उन जैसे नेता कभी ओवर प्ले करते हैं, कभी अंडर प्ले करते हैं। जब उनको ऐसा लगा कि स्पेशल स्टेटस की बात करने से राजनीतिक फायदा हो सकता था तो दिल्ली में जाकर धरना प्रदर्शन कर रहे थे, और आज सरकार में होते हुए भी स्पेशल स्टेटस की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो करने से उनकी कुर्सी पे उनको तकलीफ आ सकती है। स्पेशल स्टेटस मिलने का जो आप लोग सब पढ़े लिखे समझदार लोग हैं, इतना फायदा है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन है वो कई स्कीम्स में जो आज के तारीख में साठ से पचहत्तर परसेंट है, वो कई स्कीम्स में बढ़ के पचहत्तर से नब्बे प्रतिशत हो जाएगा। इसके अलावा कुछ और बड़ी स्कीम्स में बिहार सरकार को फायदा मिल सकता है, लेकिन सिर्फ स्पेशल स्टेटस मिल जाने से बिहार की, बिहार में कोई आमूलचूल परिवर्तन हो जाएगा ऐसा मैं समझता नहीं हूँ। देखिए, दो तीन ऑप्शंस हैं, मेरे पास कोई क्रिस्टल बॉल नहीं है और कोई ऐसा सोल्यूशन नहीं है कि मैं ये बता दूं कि ये चीज होने से बिहार में सारी चीजें बदल जाएंगी। बेसिक बात यह है कि बिहार की अपनी राजनीतिक, सामाजिक राजनीतिक शक्ति जो है वो आपको फिर से उसको रिवाइव होना पड़ेगा। पहले मैं आता हूँ सामाजिक परिस्थिति। देखिए, तमिलनाडु है, वहां पे द्रविडियन पॉलिटिक्स 20-25 साल के सोशल आंदोलन से करके निकली है। बिहार में जो आज राजनीतिक शक्तियां हैं, जो भी लीडर हैं, चाहे आप अक्रॉस ऑल पार्टी लाइन से देख लें, चाहे लालू जी हैं या सुशील मोदी भाजपा से रहे या नीतीश जी हैं, ये सब जेपी के आंदोलन के पौध हैं। उसके बाद से बिहार में कोई सामाजिक राजनीतिक बड़ी गतिविधि ऐसी हुई नहीं जिस जिससे जिसने कि चर्न करके नए लीडर्स पैदा करे हों। तो उसी के उसी की फसल अभी तक लोग लोग खा रहे हैं और वो एक उसका एक हर चीज का एक लाइफ होता है, उस चीज की लाइफ अब करीब करीब खत्म हो गई। इन तीन लोगों ने अच्छा खराब जो अपनी सोच क्षमता के अनुसार परिस्थिति के अनुसार किया वो किया। बिहार को नए नेतृत्व, नए चेहरों की जरूरत है। उसमें दो बात है, एक कि अगर आप राजनीति किसी नेशनल पार्टी के हिस्सा हैं, अगर मान लीजिए कि कल भाजपा की सरकार बिहार में बहुत बड़े मेजोरिटी से अपनी सिंगल पार्टी की बन जाए और भाजपा की सरकार केंद्र में भी है, तो वो एक परिस्थिति बन सकती है जिसमें कि बिहार में हम लोग तेजी से विकास होते देख सकते हैं। दूसरी परिस्थिति ऐसी है कि रीजनल पार्टी जो बिहार की है वो सरकार में आ जाए और उनकी ताकत इतनी हो, अपने अपने खुद की ताकत इतनी हो जो कि किसी नेशनल पार्टी पे उनकी डिपेंडेंस ना हो। बिहार में स्थिति ऐसी है कि अगर आप देखेंगे, चाहे वो लालू जी की सरकार हो या नीतीश जी की सरकार हो, ये ना ये मिक्स है, ना रीजनल पार्टी की पूरी सरकार है ना नेशनल पार्टी की पूरी सरकार है। तो इसमें जो ये कॉकटेल है, दिस इज नाइदर पावरफुल. अब मान लीजिए वहां पंद्रह सत्रह एमपी भाजपा के जीते हुए हैं, सत्रह एमपी नीतीश जी के जीते हुए और पांच रामविलास पासवान जी की पार्टी के हैं। कहने को तो थर्टी नाइन एमपी हैं जो अभी केंद्र सरकार से जुड़े हुए हैं, कुछ भी काम कराने के लिए सक्षम होना चाहिए उनको, लेकिन वो इसलिए नहीं है कि वो तीन भाग में बटे हुए हैं। जो रीजनल पार्टियां हैं उनका यह है कि भाई नीतीश जी चेयर पे बने रहें। जो भाजपा के सत्रह लोग हैं वो अगर केंद्र सरकार की कोई नीति बिहार के खिलाफ खराब भी है तो कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि वो बड़े पार्टी का हिस्सा है और ऐसा समझते हैं भाई हम सरकार तो चला नहीं रहे। तो मैं समझता हूं बिहार इस इससे निकलने के लिए बिहार में दो चीज होनी चाहिए। नया नए नेतृत्व उभरने चाहिए अक्रॉस ऑल पार्टी लाइन, कि ये भाई लालू नीतीश का जमाना जो है बहुत हो गया, तीस पैंतीस साल इनको मौका मिला, इन्होंने अच्छा किया खराब किया, it's time people look for a new leadership. दूसरा, जिसको भी वोट बिहार दे या तो एक रीजनल फॉर्मेशन को पूरी की पूरी ताकत दे ताकि वो बिहार की आवाज बन सके, बिहार के लिए लड़ सके, वो चाहे केंद्र में सरकार किसकी भी हो। और अगर रीजनल पार्टी को आप वोट नहीं करना चाहते हैं तो किसी एक नेशनल पार्टी को वोट कीजिए, ताकि वो नेशनल पार्टी की ये जिम्मेवारी हो कि भाई हमको बिहार को हम, हमें मौका मिला है तो हम बिहार को अब जीत के दिखाएं, बिहार को बदल कर दिखाएं। जब तक ऐसी परिस्थिति नहीं बनेगी तब तक मैं कोई ट्रांसफॉर्मेशनल चीज होते हुए बिहार में नहीं देखता हूं। नीतीश जी, देखिए मैं बहुत रेयरली ट्वीट करता हूं और बिहार के मामले में तो इसलिए नहीं करता हूं कि लोग कहेंगे कि भाई आप कुछ कर तो रहे नहीं है बिहार की मदद के लिए, बैठ के ट्वीट करना तो सबसे आसान बात है। लेकिन मैंने नीतीश जी ने जिस दिन शपथ लिया है तो मैंने एक ट्वीट किया था कि Bihar should be ready for a lacklustre government. मतलब ये रूटीन गवर्नमेंट है, चल रही है, दो चार पांच ब्यूरोक्रेट्स की चल रही है, दो चार पांच मंत्री की चल रही है, कुछ अपना उनका राजनीतिक हित साधा जा रहा है, कुछ किसका, किसी का पर्सनल और आर्थिक हित साधा जा रहा है, लेकिन बिहार में आमूल चूल परिवर्तन इस सरकार के दौरान होगा ऐसा सोचना बिल्कुल ही गलत है, हो नहीं सकता है, क्योंकि ना वो राजनीतिक विल है ना वो राजनीतिक परिस्थिति है जिसमें कि वो ऐसा कुछ कर सकते हैं। वो ना केंद्र के मित्र हैं ना केंद्र से लड़ने की स्थिति में है। हम लोग बीच की स्थिति में फंसे हुए हैं।
नमस्ते प्रशांत जी, आ, मैं बिहार में आ, छपरा से हूँ और उसमें एक चीज मैं आपसे बस पूछना चाहता था कि आपकी क्या राय है। आपने उसका जवाब थोड़ा सा दिया है कि राजनीतिक परिस्थिति चेंज होनी चाहिए। सर एक अभी कुछ साल पहले जो कोविड लॉकडाउन हुआ था, महाराष्ट्र से पैदल चल के लोग आए हजारों किलोमीटर चल के, तो उस वक्त हमने देखा कि भाई आ, क्या सॉल्यूशन है। तो कुछ लोग बोले इंडस्ट्रियलाइजेशन हो ही नहीं सकता, बाढ़ आते रहता है हर साल, हम इंडस्ट्री लगा नहीं सकते। उसके बाद फिर हमने कुछ दोस्तों से ऐसी चर्चा की तो अर्बनाइजेशन, तो यही मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, थोड़ा माइक्रो लेवल क्वेश्चन है कि आपकी क्या राय है कि अर्बनाइजेशन जो है एक आंसर हो सकता है कि हम यूथ को अपने यहाँ ही जॉब दे सके, क्योंकि 58% पॉपुलेशन का वर्किंग है सर हमारे यहाँ और जॉब है नहीं, और सिर्फ 12% से भी कम है अर्बन सेंटर्स। मतलब बिहटा में बहुत सरप्राइज था कि Bihta is also not recognised as urban centre, जो कि वहाँ पे एयरपोर्ट खोलने की बात हो रही है, तो और 12% से भी कम है, नेशनल एवरेज 31-32% है। तो ये आप एक कैसे देखते हैं, क्या ये पॉसिबल हो सकता है कि ये एक बिहार को अर्बन सेंटर बनाए, क्योंकि अभी भी जीडीपी में 60% सर्विस सेक्टर से आ रहा है, तो अर्बन सेंटर अगर ज़्यादा खुलेगा, अर्बन बॉडी ज़्यादा होंगी, तो I think ये एक अच्छा हो सकता था बिहार के लिए। और प्रकाश ने भी सात निश्चय की बात की थी, तो अब मुझे जहाँ तक याद है 2015 का जो पहला निश्चय था आर्थिक हाल युवाओं का बल, ये जो था उसे भी ये लिंक करता है, तो इस पे आपकी टिप्पणी अगर हो सके।
देखिए, सात निश्चय जो किया गया था वो एक इलेक्शन के परिप्रेक्ष्य में चालीस हजार गांव में मैंने जो हमारे साथ काम करने वाले लड़के हैं उनको भेजा था, उनसे लोगों से जानने का प्रयास किया था कि भाई नीतीश जी की आगे सरकार जब बने तो उनको क्या करना चाहिए। तो उसमें जो बातें निकल कर आई थी, जो सौ जो टॉप की सात आठ बातें थी, उसको सात निश्चय के तौर पे प्रमाणिक तौर पे लागू भी किया गया। इम्प्लीमेंट उन्होंने कितना किया ये तो जनता के पर छोड़ देना चाहिए। बिहार में बिहार के डेवलपमेंट का जो मॉडल है वो अर्बनाइजेशन होगा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा कि कृषि आधारित होगा, मैं ये नहीं जानता हूँ और उस पर कोई एकदम से डेफिनेटिव टिप्पणी नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन मैं इतना समझता हूँ कि जितना मैं बिहार को समझता हूँ या बहुत तरह के लोगों से बातचीत मेरी होती है जो बिहार के लिए कंसर्न है, खासकर बिहार के लोग जो बाहर काफी सक्सेसफुल हैं, हम लोग की एक सामूहिक सोच आप कह सकते हैं कि बिहार में जब भी कुछ ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो उसके मूल में तीन बातें होनी चाहिए। एक, वहाँ की उपजाऊ जमीन, दूसरा एबंडेंस ऑफ वाटर और तीसरा एबंडेंस ऑफ लेबर। इन तीनों चीज को जोड़कर ही एक नए बिहार का बिहार का एक जो मॉडल जो भी बनेगा वो कहीं का इंपोर्टेड नहीं हो सकता है। जहां पर जमीन है, पानी है और लोग हैं, इसके इर्द गिर्द ही बिहार के डेवलपमेंट का नया मॉडल बनाया जा सकता है, क्योंकि ये तीनों चीज का जो कॉम्बिनेशन है, अगर आप केयरफुली हर स्टेट को बिहार में, इंडिया में भी देखेंगे तो ये करीब करीब यूनिक है। कोई राज्य ऐसा नहीं है। जैसे साउथ के स्टेट्स जो हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, उनके पास वाटर की भारी समस्या है। अगर आप वेस्टर्न इंडिया में चले जाएं, वहां पर भी पानी की समस्या है, जमीन उपजाऊ नहीं है। तो बहुत कम ऐसे राज्य हैं जहां ये तीनों साथ में हो, और इस तीनों को अगर साथ में आप लाएंगे तो बहुत बड़े पैमाने पर चीजें सोची जा सकती हैं, वो अर्बनाइजेशन हो या एग्रो बेस्ड मॉडल हो। अगर आप पर कैपिटा इनकम देखें फार्मर्स की बिहार में, लंबी चौड़ी बात छोड़ दें, तो वो पंजाब के पर एकड़ जो जो पर कैपिटा इनकम है फार्मर की, उसके मुकाबले वन सिक्स्थ है। अब ये समझ से बाहर बात है कि बिहार में जो काम करने वाला व्यक्ति है वो पंजाब के किसान से कम मजदूरी या कम मेहनत करने वाला नहीं है। अगर आप मिट्टी की उपजाऊ होने की बात को अगर आप साइंटिफिकली असेस करेंगे तो बिहार की मिट्टी पंजाब के मुकाबले कम उपजाऊ नहीं है और पानी उनसे ज्यादा और बेहतर हम लोग के पास है। जहां तक बाढ़ की आपने बात कही, वो तो एक बिहार का एक हिस्सा है जहां पर बाढ़ की परेशानी है। ऐसा नहीं है कि पूरा बिहार हर साल बाढ़ झेलता है, कुछ एक बड़े भूभाग में बाढ़ जरूर है, वाटर लॉगिंग की भी समस्या है, लेकिन आप लोग बाहर रहते हैं, आपको पता भी होगा, कई ऐसी इंडस्ट्री या एग्रो फील्ड में ही है जहां पर कि इस चीज को this disadvantage could be turn into huge opportunity. जितना आप देख लीजिए बिहार में आधे से ज्यादा जो मछली है या अंडे है वो आंध्र से आ रहा है या साउथ के स्टेट से आ रहा है। उस चीज को आप बिहार में नहीं कर पा रहे हैं, ऐसा मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि ऐसा क्यों होता है। या फिर अगर आपने सर्विस बिहार में मास स्केल इंडस्ट्रियलाइजेशन ना हो सकता है, ना मुझे लगता है कि अभी उसकी जरूरत है एकदम नियर फ्यूचर में। We should be looking at building the agriculture income, agro-based uh, industries, and then counting on the service sector, the consumption, because we have a large population. दुनिया में जितने बड़े राष्ट्र है उसमें कई ऐसे राष्ट्र हैं जो सिर्फ और सिर्फ सर्विस सेक्टर के आधार पे बहुत विकसित हो हुए हैं। ये बिहार का दुर्भाग्य है कि वहां पर सर्विस सेक्टर अभी भी मतलब अगर आप देखेंगे नीतीश के दौरान में भी सबसे ज्यादा तरक्की सर्विस सेक्टर में ही हुई है, क्योंकि भाई लोग हैं तो कुछ तो जैसे उनके पास इनकम आएगा तो गाड़ियां खरीदेंगे, होटल्स में जाएंगे, रेस्टोरेंट में जाएंगे, कंजम्पशन उनका बढ़ेगा और कंजम्पशन अगर बढ़ेगा तो उससे इकोनॉमी बढ़ेगी। तो मुझे लगता है कि वहाँ जो कृषि आधारित व्यवस्था है उसके इर्द गिर्द ही संरचना होनी चाहिए। अर्बनाइजेशन का जहाँ तक आपने सवाल है, बिहार में कोई भी प्लान्ड टाउन या सिटी का डेवलपमेंट हुआ नहीं है। पटना को what I say in private, it's a greatest village, biggest village of India. तो शहर और सिटी कहना तो बिल्कुल ही मतलब समझिए कि हंसने वाली बात है। मतलब आप just look at the municipal corporations we have in Bihar, just look at the municipalities we have, what prevents government to, भाई कम से कम जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हैं उनको म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन बनाने से कोई नहीं रोक रहा है, उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई स्पेशल स्टेटस की बात नहीं है। It's a mindset issue कि भाई बिहार में मैंने जो आपको बताया है जो लीडरशिप रही है उनकी सोच यही है कि भाई ठीक है, अब इससे बेहतर अब कुछ नहीं हो सकता है। तो इसलिए जो नई लीडरशिप होनी चाहिए उसको थोड़ा बहुत मैं समझता हूँ उसका बाहर का, बिहार के बाहर का एक्सपोजर उसको जरूर होना चाहिए, जिसको ये लगे कि भाई दुनिया इसके बाहर भी है, इससे बेहतर हजारों चीजें हो रही है, आंकड़ों से बाहर निकल के कि भाई शहर में एक सड़क बन जाना कोई बहुत बड़ी तरक्की नहीं है। आपके घर में एक साठ वॉट का बॉल बल्ब अगर जल गया तो वो तरक्की नहीं है। ठीक है, पहले मोमबत्ती या लालटेन जलता था, उसके सामने बल्ब आ गया तो जरूर खुशी की बात है, लेकिन पर कैपिटा इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन में अगर आप अट्ठाईसवें नंबर पे हैं, पर कैपिटा व्हीकल ओनरशिप में, रोड में, अगर हर चीज में आप अट्ठाईसवें या उनतीसवें नंबर पे हैं तो तरक्की के किसी भी पैरामीटर पे आप अपने आप को मतलब आपका अपना पीठ नहीं ठोक सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। और नीतीश जी को भी मैं ये, जब मैं उनके साथ एक दो साल था अभी, तो मैं कहता था कि we have to stop saying कि भाई लालू के जमाने में बहुत खराब था, अब कुछ थोड़ा अच्छा हो गया है। It is time Patna competes with Hyderabad and Bangalore rather than ये कहना कि भाई लालू जी के जमाने में तो छह बजे बंद हो जाता था, अभी आठ बजे तक खुला रहता है। अरे भाई ये कोई तरक्की का पैरामीटर थोड़ी ना है। हो गया, उस उस आधार पर लोगों ने आपको पंद्रह साल वोट दे दिया, आपको सरकार में रखा है, अब आगे बढ़िए। जो पटना का लड़का है या भागलपुर का है या गया का है वो कम्पीट करना चाहता है और देख देखना चाहता है जो लोग कि बिहार के बाहर के शहर अगर आगे बढ़ रहे हैं तो हम लोग की स्थिति ऐसी बदतर क्यों है। आपने छपरा की बात की, आप छपरा टाउन की स्थिति देख लीजिए। मैं तो तीन साल पहले गया था वहां पे, मतलब एक भी ऐसी सड़क नहीं है जिस पर कि जिसको आप मोटरेबल कह सकते हैं, नाली सड़क पे और सड़क नाली में, मतलब करीब करीब उसका एकीकरण हो गया है। और बिहार में हर शहर की स्थिति ऐसी है। टाउन प्लानिंग अनफॉर्चुनेटली आप इसको कहिए या तो सोशलिस्ट विचारधारा के जो लीडर हैं, टाउन तो उनके प्रायोरिटी में है ही नहीं। टाउन की प्लानिंग, एस्थेटिक्स, क्लीननेस, ये चीजें बिल्कुल नीतीश जी की गवर्नमेंट का भी कभी प्रायोरिटी नहीं रही है।
को इसी से मिलता जुलता संतोष पांडे का भी सवाल है लीडरशिप डेफिसिट के अराउंड। संतोष जी।
जी थैंक यू प्रकाश जी। नमस्ते प्रशांत जी। मेरा क्वेश्चन ये है प्रशांत जी, आप ऑलरेडी इस बात को बोल चुके हैं कि बहुत हो गया लालू नीतीश, 90 से लेकर के 22 में हम लोग आ गए, पूरा सेंचुरी बदल गया और उसके साथ हजार साल का चेंज हो गया एक तरह से, हम लोग टू थाउजेंड्स में आ गए, मिलेनिया आ गया नया। बट वही सोच जो जेपी के आंदोलन में पैदा हुई थी अभी तक वही चल रही है and generations and generations of Bihar has gone out of Bihar. आप जितने लोग यहाँ पे देख रहे हैं अराउंड द टेबल, हम लोग मतलब इसलिए भागे हुए हैं और छोड़े हुए अपने राज्य को क्योंकि हम लोग के पास अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली, चाहे पढ़ने की नहीं मिली, नौकरी की नहीं मिली, तो सब लोग कहीं ना कहीं ये दर्द लेकर के हम लोग हैं। अब हम लोग को जरूरत है कि एस्पिरेशनल लीडर का, और अभी तक बिहार में हम किसी भी पार्टी में कोई एस्पिरेशनल लीडरशिप देखते नहीं हैं, तो हम लोग बहुत निराश हो जाते हैं कि who will bring the change. तो हम लोग सोचते हैं कि हम लोग क्या क्राइम किया, क्या हम लोग अब जाके पॉलिटिक्स शुरू कर दें बिहार में, हम ही लोग जाके चेंज करें। लेकिन आपको पता है कि जो लोग निकल गए हैं सब लोग बाहर बिहार से, तो उनके लिए जाना मुश्किल है अब। तो अब आपको क्या लगता है, मतलब आप वहाँ पे हैं तो हम लोग we were seeing you as a beacon of light, you know, कि आप कम से कम पॉलिटिक्स में हैं, you have tasted the politics of Bihar, you have been in national politics directly indirectly both, तो why you are not launching yourself as a viable CM candidate and then fight an election? और जनता बहुत एस्पिरेशनल है बिहार की। अगर बिहार की जनता एस्पिरेशनल नहीं होती तो आप इतने सक्सेसफुल लोग बिहार के बाहर बिहारी नहीं देखते, और हर बिहारी बहुत एस्पिरेशनल है, तो चाहता है कि चेंज हो, लेकिन ऑप्शन नहीं है किसको वोट दे। और अगर आपको लगता है कि क्राइसिस है कि आपको वोट मिलेगा या नहीं मिलेगा समर्थन, तो आपको ये हम बताना चाहते हैं कि जब बीजेपी आई थी तो लोगों को लगता था कि लालू के अलावा किसी और को वोट नहीं मिलेगा। नीतीश जी आए तो उनको भी डोर डोर नीतीश जी हम लोग के घर पे आके कैंपेन किए, तो उस समय भी उनको लगता था कि हमको वोट नहीं मिलेगा, लेकिन उनको जनता ने एकदम फुल मेजोरिटी, थम्पिंग मेजोरिटी से वोट दिया और चेंज के लिए लाया। Beyond party politics, caste, creed जाकर के वोट किया सबने। तो हमको लगता है कि जनता, टाइम इज राइट, जनता is ready for a change. What is needed is an aspirational leader, perhaps like you, and you should take the lead. That's my point.
देखिए, <laughs> पहले तो मैं वो इंस्पिरेशनल लीडरशिप प्रोवाइड कर सकता हूँ कि नहीं, वो जनता को तय करने दे, दे हम। मैं आपको दो तीन बातें ये जरूर कहना चाहता हूँ कि See, there is a saying which I quote very frequently from Plato that if you do not participate in democracy, be ready to be ruled by your inferiors. तो आप, हम सब इस बात के दोषी हैं कि अगर हम खुद पार्टिसिपेट डेमोक्रेसी में नहीं करेंगे तो कोई जो वहाँ लीडर है वही लीडर बन जाएगा और वही हम लोग को रूल करेगा। तो कहीं ना कहीं दोष जो है वो हम लोगों को भी उसका एक शेयर तो लेना ही पड़ेगा अपने सर पे। जहां तक ये आपने बात कही कि मैंने कुछ शुरू क्यों नहीं किया, ठीक बात है, और ऐसा नहीं है, मुझे तो डेली बेसिस पे लोग मिलते हैं, आप बाहर बैठे हैं, आपने एक मान लीजिए समय निकाला, फोरम से मैं जुड़ा हूं तो आप अपनी बात कह रहे हैं, लेकिन डेली बेसिस पे सैकड़ों लोग मिलते हैं जो मुझे बताते हैं कि भाई कुछ करना चाहिए, और मैं इसी फील्ड में हूँ। चुनाव लड़ना लड़ाना, जीतना जिताना, ये थोड़ा बहुत तो जरूर भगवान की दया से थोड़ी समझ तो जरूर मुझे है, तो उस, उस उसको लेके कोई चिंता की बात नहीं है। मेरे लिए जो महत्वपूर्ण है, मैं टेम्परामेंटली ऐसा सोचता हूं कि one should not do something unless they have the real value proposition to offer. तो मैं एक पार्टी बना लूं, उस पार्टी से कुछ आमूल चूल अगर मैं ऑफर करने की स्थिति में नहीं हूं तो उसका कोई बहुत फायदा नहीं होगा। संभव है कि आज नीतीश जी हैं, कल मैं हो जाऊंगा, लेकिन उससे बिहार बदल जाएगा ये जरूरी नहीं है। उसके लिए जरूरी यह है कि मैं तब जाऊं जब मैं मुझे क्या करना है उसकी समझ है, वो करने के लिए जिन लोगों की जरूरत है वो लोगों को मैं मोटिवेट कर सकूं, उनको अपने साथ जोड़ सकूं, और फिर जो कुछ भी मेरी नियत अभी है या दिखती है या लोगों का जो का, की जो एक्सपेक्टेशन है मेरे से, मैं जहां तक हो सके लाइफ में उसको उस पर बना रहूं। हर आदमी अच्छा कह के ही सत्ता में आता है, सत्ता में आने के बाद फिर वो सत्ता का चार्म ऐसा है कि फिर वहां पर आने के बाद सब बिगड़ जाते हैं लोग। तो मैं ये भी आपसे दावा नहीं कर सकता हूं कि अगर वहां मैं पहुंच भी जाऊं भगवान कृपा से और सबकी सहयोग से तो मैं अच्छा ही करूंगा, ये इसका दावा नहीं कर सकता हूं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मोटे तौर पे एक वैल्यू प्रोपोजिशन मेरे दिमाग में है अभी, कोशिश तीन चार साल पांच साल मैंने अलग अलग राज्यों में लोग अलग अलग तरीके से देखते हैं कि भाई यहाँ पर काम क्यों करते हैं। कोई कहता है भाई ये कंसल्टिंग चलाते हैं, कोई कहता है इनकी कोई आइडियोलॉजी नहीं है, कोई कहता है ये गन फॉर हायर है। हर आदमी की अपनी स्वतंत्रता है कहने की, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्रिटिसाइज कर सकते हैं लोग। मेरे लिए वो लर्निंग का तरीका है कि मैं अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज, अलग अलग पॉलिटिकल लीडर्स, सिटिंग, अपोजिशन, उन राज्यों को समझना, उन उनकी सोशियो पॉलिटिकल कंडीशंस को समझना, क्या लोगों को जिताती है, क्या हराती है, सत्ता में आए हुए लोग कैसे अनपॉपुलर हो जाते हैं। तो मुझे लगता है कि मैंने दस साल अपने जीवन के उसमें लगाए हैं, दो हज़ार ग्यारह से लेके दो हज़ार इक्कीस तक। और देखिए इसीलिए जब बंगाल हम लोग जीते तो मेरे एक तरह से मेरे करियर का वो पीक था उस अध्याय का, फिर भी मैंने वो छोड़ दिया। और फिर मैंने उसके बाद एक साल अपने लिए समय तय किया है कि एक साल मैं कुछ नहीं करूंगा, अपने आप को पहले इस पे दृढ़ एक संकल्प करना है कि आगे क्या करना है, उस पर एक दृढ़ संकल्प हो जाए। मैंने एक प्रयास जरूर नीतीश जी के साथ किया था, इसलिए किया था कि मैं, जैसा मैंने आपको बताया कि भाई एक नया कुछ बनाए उससे अच्छा है कि इनकी पार्टी अगर इसको मैं पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकूं। अनफॉर्चुनेटली वो हो नहीं पाया और I was a big failure, I must admit कि I was a big failure. लेकिन मेरी, मेरा ऐसा, मेरा विश्वास है कि मैं उस गलती से कुछ सीख के आया होऊंगा और इस बार जब कुछ भी, जो कुछ भी मैं करूंगा तो it will be, it will have legs to stand and stay firm for many more years to come till the time we are able to do something for Bihar. उस दौरान भी मैंने कहा था कि भाई देखो मैं पार्लियामेंट में नहीं जाना चाहता हूं, और ऐसा नहीं है मेरे जैसे व्यक्ति के लिए पार्लियामेंट में जाना, लोग ऑफर देते रहते हैं, कोई पार्लियामेंट में जाना छोटी बात नहीं है, मैं उसको डिमीन नहीं कर रहा हूं, लेकिन मेरा बिहार को लेके जो कमिटमेंट है वो ये इतना है कि मैं पार्लियामेंट नहीं जाना, मैं जब जाऊंगा जाऊंगा तो बिहार ही, और वहां पर कुछ खड़ा नया करूं। अब फॉर्मेशन देखिए क्या है, हम लोग पॉलिटिकल पार्टी से आते नहीं हैं, कोई हमारी लेगेसी है नहीं, हमारे बाप दादा ऐसे नहीं हैं कि जिनके नाम पर हम आए और पार्टी बना लें। हमें खुद से ही लड़ना है, खुद से ही सीखना है, उसमें लोग गिराते हैं फिर उठ, उठ के खड़ा हुए हैं, अपने से जगह यहाँ बनाई है। अब भगवान की कृपा से ऐसी जगह पे आ गए हैं कि जहाँ एक चॉइस अगर मन में आ जाए कि अगर करना है तो मुझे लगता है कि मोर और लेस कर सकते हैं, आ, किसी भी पार्टी से कर सकते हैं, जिस पार्टी को भी मैं चूज करूं या अपना पार्टी या अपना भी कुछ बनाना चाहूं तो भगवान की दया से वो बना सकते हैं। एक दो महीने में करेंगे प्रयास। और जहां तक आपने कहा बहुत बड़ी संख्या में लोग हैं, इसमें तो मैं आपसे बिल्कुल ही सहमत हूं, आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। मेरे पास करीब करीब अभी 270 से ज़्यादा सिटिंग आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स हैं जिन्होंने किसी न किसी फॉर्म से मुझे रीच आउट करके कहा हुआ है अलग अलग राज्यों से कि भाई साहब आप कुछ शुरू कीजिए तो मैं, हम लोग अपना नौकरी छोड़कर आएंगे, ये कुछ होगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो सब कल ज्वाइन कर लेंगे, ये भी नहीं हो सकता है कि ये मैं कोई ऐसा फॉर्मेशन बना दूं जो कि सिर्फ एक्स आईएएस आईपीएस का फॉर्मेशन हो, लेकिन इतनी बड़ी, मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ कि बहुत बड़ी संख्या में बिहार के जो लोग हैं जो बाहर हैं, खासकर बिहार से सक्सेसफुल हैं, what I call the achievers of their own community, own block, panchayat, जहां पर लोग समझते हैं कि भाई इन्होंने कुछ किया है। अपने गांव में तो भाई साइंस कॉलेज में पहुंच गए थे, यही बहुत बड़ा अचीवमेंट है। वहां से आईआईटी चले गए तो जवार में बात हो गई, आईएएस कंप्लीट कर गए, आप इंटर, इंटरप्रेनर हो गए, कहीं बड़े कॉलेज यूनिवर्सिटी में चले गए, तो अपने गांव देहात एरिया के तो आप बड़े अचीवर हैं। तो ऐसी एक बड़ी संख्या है, आ, मेरे साथ में सब आएंगे ऐसा कोई जरूरी नहीं है, लेकिन मुझे उसके लिए मेरी पात्रता को और बेहतर कराने की जरूरत है। सबसे ज्यादा जो कमी है मेरे में वो ये है कि मुझे सब कुछ भूल के बिहार में उतर के मेहनत करने की जरूरत है, गांव-गांव जाने की जरूरत है। उसके लिए दो तीन साल कम से कम लगाने पड़ेंगे।
करूंगा, जो जो कुछ भी बन पड़ेगा वो करूंगा, मेरी जो क्षमता है आप उसके लिए आश्वस्त रहें। मैं ये फिर आपको लेकिन उस कैवियट के साथ कह रहा हूं कि आप ये आशा ना बांधें कि मैं वो इंस्पिरेशनल लीडर मैं ही हूं, लेकिन प्रयास जरूर, मैं अब उस स्टेज पे पहुंच गया हूं कि अब प्रयास करूंगा जरूर।
तो five things we have to identify. हम लोग बारह करोड़ के देश हैं, के राज्य हैं, हम लोग के यहाँ कुछ मैन्युफैक्चर नहीं होता। We have become a completely consumption centre. आप देखिए इतनी मोटरसाइकिल बिकती है, क्यों कोई मोटरसाइकिल कंपनी हमारे यहाँ एक प्लांट नहीं लगाती है? तो एक चीज़ आप जो बोले कि हम लोग को पानी, एग्रीकल्चर, यही सब चीज़ों में आगे बढ़ना है, मैं थोड़ा सा डिफर करूंगा। मैं ये बोलूंगा कि हम लोग को मैन्युफैक्चरिंग करना ही है, उसके बिना बारह करोड़ की आबादी वाला राज्य कहीं नहीं पहुंच सकता है। It will remain always a consumption centre. So manufacturing has to be there in whatever scale, in whichever industry we choose to.
नहीं, बिल्कुल मैं आपसे सहमत हूँ। मेरी बात को शायद मैंने क्लियर नहीं किया। मैंने ये कहा कि जो भी बिहार का, नए बिहार का जो मॉडल बने आर्थिक विकास का, उसके मूल में तीन चीजें होनी चाहिए, पानी, जमीन और लोग। ये तीन चीज तो हमें, हमारा डिस्टिंक्ट एडवांटेज है। मैं एकदम मैक्रो लेवल की बात कह रहा हूं। अगर आपको मैन्युफैक्चरिंग भी करनी है तो वो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चाहिए जहां पानी आपको ज्यादा चाहिए और दूसरे राज्यों से लोग मूव करेंगे, इसलिए क्योंकि उनको पानी खरीदने के लिए वहां पैसे देने पड़ रहे हैं और यहाँ हम लोग के पास पानी बहुत ज्यादा है। ऐसे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट चाहिए जहां पर लोग ज्यादा लगेंगे और बिहार के मजदूर जाकर कोयम्बटूर में काम कर रहे हैं, बिहार के लोग जाकर शिवकाशी में काम कर रहे हैं। आज पूरे तेलंगाना में जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, it is sixty to seventy percent supported by labours from Bihar. Not only labours, even the semi skilled people, they are all from Bihar. मैंने ये कहा कि उसके मूल में, मैं उससे वो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे कि सर्विस सेक्टर में जाएंगे कि एग्रीकल्चर करेंगे, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। मैं ये कह रहा हूं कि बिहार की, नए बिहार की कहानी जो भी, जो कुछ भी लिखी जाएगी उसके मूल में तीन हमारे जो, जो लोग कहते हैं कि बिहार में है क्या, बालू बालू और पानी के छोड़कर बचा क्या है, मैं उनको ये बता रहा हूं हमारे पास सबसे उपजाऊ जमीन बची है, हमारे पास सबसे ज्यादा पर कैपिटा पानी की बहुतायत है और हमारे पास सबसे कुशल और मेहनत करने वाले लोग हैं। इन तीनों को ही फाउंडेशनल पिलर बनाकर आप बहुत बड़ी वहां पर आर्थिक विकास की कहानी लिख सकते हैं। ये एकदम सोची समझी बात है।
एक और छोटा सा पॉइंट है एग्रीकल्चर में, क्योंकि हम भी हर साल दो या तीन बार जरूर बिहार जाते हैं और गांव-गांव में घूमते हैं। हमको लगता है कि जो लैंड होल्डिंग हो गई है हम लोग के यहाँ, इतनी छोटी हो गई है, डिवाइडेड हो गई है और स्कैटर्ड हो गई है कि हम लोग के यहाँ खेती कोई प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं रहा, बारिंग फ्यू एक्सेप्शंस। तो इन जनरल अगर हम लोग को रिफॉर्म करना है तो खेती में चकबंदी या लैंड पुलिंग करना ही पड़ेगा, otherwise we will never be profitable in agriculture.
Again see on the agriculture, अगर आप स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को देखेंगे तो उसमें ये डेफिनेटली बात कही गई है कि any agriculture that is for less than two acre across India की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ बिहार की नहीं, वो प्रॉफिटेबल नहीं है। If you account for the the labour cost, क्योंकि किसान जो काम करता है वो अपना लेबर कॉस्ट उसमें जोड़ता नहीं है कई मायनों में, तो वो प्रॉफिटेबल नहीं है। तो बिहार में डेफिनेटली मैं फिर उस डिटेल में गए बगैर ये कहना चाहता हूं कि अगर भी कहीं पर भी खेती प्रॉफिटेबल इंडिया में हो सकती है तो बिहार उसमें सबसे आगे होना चाहिए, मैं ये कह रहा हूं। क्योंकि खेती में जो लगना है भाई, अगर उपजाऊ जमीन ही नहीं, अगर हरियाणा में बासमती हो रहा है, वहां पानी है ना जमीन है बेहतर बिहार से, और हरियाणा में जो चावल पैदा कर रहे हैं उनको प्रति एकड़ समझो वो पांच हजार रुपए क्विंटल बेच रहे हैं, और हमारे यहाँ जो धान चावल हो रहा है उसको हम लोग दो हजार रुपए बेच रहे हैं, तो उसमें फर्क है। अगर कहीं पर भी एग्रीकल्चर प्रॉफिटेबल हो सकता है तो बिहार में ही होगा। वो मॉडल उसका क्या होगा, मतलब जिस राज्य से भूदान आंदोलन शुरू हुआ वहां पर लैंड होल्डिंग आज तक लैंड रिफॉर्म को कंप्लीट ही नहीं कर पाए हम लोग।